लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें हमें वतन बेगर्व है जिये तुझे मरे तुझे आवतन तेरी छबी समारे आ नजर तेरी हम कुतारे कद्रा तस्तिना नभूते राइब मलूते है एल्ट अपैस्ट अप्टती परेस्टेटर परेस्ट अपरा य। हमेरा ख़ल निक्रखना, हमेरा तजरक्षना हमेरा ख़ल निक्नना, हमेरा तजरक्षनीना हमे वतन वे गर्भ है, हाँ गर्भ है जिये तुझे, मने तुझे, मने तुझे आटु रनाम आजोंड नाहे गटूद हुट जोग जोग ! अर्जुन रनाम थत्यरा है अर्जुन रनाम थत्यरा है अर्जुन को फासी दो फासी दो अर्जुन को आप असी दो आजाजाय उन्यादे भाकारचाच नायम भाभाड़ण अद्ग यह रूहर आजाजाय यह है एसी पी अर्जुन रणावत जिसने एक नवंबर की रात मुख्य मंतृरी के फारम हाउस में घुस कर नहायती बेरहमी से उपर मुख्य मंतृरी भद्दिनात्रुवेदी मुख्य मंतृरी के पुत्र मुन्नात्रुवेदी पुलिस कमिशनर यश्वन देश-पांड़े के बेटे चंदरकान देश पंडे, पुलिस इंस्पेक्टर अवस्थी, एडवोकेट कुलकर्नी, सब्ताधरी दल के छे अमेलेज और कुछ पुलिस और सरकारी अफसरों सहेद, कुल मिलाकर, 18 लोगों का बेरहमी से कटल किया है। यूर अनर, ये कानून का रख्षक नहीं, बख्षक है बख्षक, इस सामुही खत्याकान से इस दिना केवल सरकार या पुलिस, बलकि समुची मानवता को कलंकित किया है। ये मौकाई वारदात पकीची कुछ तस्वीरे हैं, यूर अनर। यूर अनर, इस भीशन हत्याकान की तफ्तीश और इसके पीचे छेपेवे शड़ंत्र का पता लगाने के लिए, पुलिस इस आरोपी को पंदरा दिनों के रिमान पर पुलिस हिरासत में सौंपे जाने की मांग करती है। अर्जुन राणावत, तुम्हें इन आरोपों के बाहरे में कुछ कहना है। नहीं। क्या तुम्हारा कोई वकील है। नहीं। क्या तुम चाहोगे कि आदालत तुम्हारे लिए कोई वकील नियुक्त करे। नहीं। सरकार ने तुम्हारे उपर 18 निर्दोष नागरिकों की हत्या का आरोप लगाया है और पूछ ताज के लिए 15 दिनों का रिमान मांगा है इस दोरान तुम्हें कुछ चाहिए? किसी चीज की जरूरत है तुम्हें? हाँ है वो क्या? मात आरोपी अर्जुन रानावत को 15 दिनों की रिमान पर पुलिस कस्टडी में सौपा जाता है अपने आपको मानसिक रूप से सौ प्रतिशत संतुलित बताते हुए रानावत ने कहा कि उसने पूरे होश वास में ये नसंगार किया है जब जज ने उससे अंतिम बात पूछा कि उसे किसी चीज की जरूरत है तो उसने वही जवाब दिया मौत बंदना सचनानी आज तक मुंबई ये श्वन्तेश्क पांडे ये चार्शी तयार किया तुने है ये सिर्फ हत्यारा वो सिर्फ हत्यारा नहीं है राक्षस है राक्षस हाँ ये देख ये देख मुझसे मेरा बेटा मेरा भाई मेरा दामाद ची लिया मेरी बहू मेरी बेटी की मौंकर संदूर मटा डला अरे तेरा बेटा भी तो खा गया वो उसका गम नहीं है तुझे अरे हमारी चिताओं को आग देने वाला कोई बाकी नहीं छोड़ा उसमें हमारा वंशनाश का डाला वंशनाश सुनो त्यागी जी तुराचार व्यभीचार भ्रश्टाचार देश्द्रो और गद्दारी तक जितने भी जुन आपकी कानूं की किताबों में लिखे है ना सबके सब उस हरामी के मत्ते मर दीजिये सारी के सारी धराएं ठोक दीजिये उस पर स्क्यूज में सर मैं राडावत को पिछले तेरह साल से जानता हूँ वहत्त्यारा जरूर है मगर वो देश दरोही या भरष्टाचारी नहीं है क्या कहा तू नहीं कि जब हमने कह दिया कि वो देश दरोही है तो वो है कि अबरह कहा कानून है और हम इस प्रदेश की अदालत है किसी भी आफसात की आखों में हमारे पेटे के हत्यारे के लिए प्यार क्या जुबान पर हम दर्द ही नजर आई तो हम उसकी आख कान जुबान कटवा के इस शेहर से ही नहीं इस दुनिया से भी उठवा दूगा समझ गे तुम लोग ठन्सर execut करें बीचे बाइब कि लुबान से घर्भण की इस नहीं दर्द हिर में चाहता थे उड़них प्यार करें दूझ को दूँपा से भी खूबान प्रहा दिनग हमे हम बंदी को दो हम व्रदी के रवा कवस्जाद easा वां प्रत्र प्रत्र प्र्ला प्रत्स खोल दो इसे इन कागजात पर दस्तिकत करो अर्जुन रानावत तुने मेरी कलोते बेटे का कतल किया है जब तक अदालत तुझे सजा नहीं देती मैं तुझे इस कैद में हर रोज एक नई मौत मारूंगा देश पांडे जी इसने इन कागजात पर दस्तिकत नहीं किये बलकि अपनी जिन्दगी मौत के हवाले कर दी है आईए पेटे आज अदालत में तुने शस्त्र क्यों डाल दिये तु बता था क्यों नहीं तुनिया को कि तुने इनरसंगार क्यों किया है तु अपने लिए मौत क्यों मांग रहा है बेटे क्यों मांग रहा है क्यों क्यों मांग रहा है क्यों क्यों मांग रहा है मैं इस शरीर इस चन्म से मुक्ती चाहता हूँ माँ, आज के बाद आप और रखी मुझे या मिलने मताना क्योंकि हिंदू धर में माँ, बेहन, शम्शान नहीं जाये करती चलता हूँ, माँ इस चन्म में इतना ही साथ था मेरा माँ तुम मत बनाना मैं फिर लट कर रहा हूँगा अबने बागवाँ से कहना कि अपली बार मैं तरह बेटा बन करी चन्म दूँ आदर नियर समर्सिंग जी आपको और आपके आदरशों को मेरा अंतिम प्रणाम मैं आपके सिद्धान तो इस पुलीस फोर्स इस वर्दी और इस ड्यूटी को त्याक चुका हूँ मेरी आपसे एक अंतिम प्राटना है सर तो बारक कभी मत कहिएगा सत्य में विजह दे क्योंकि सत्य तो ये है कि इस नपुन्सक समाज में अंतिम विजह सदा असत्य अधरम और अन्याई की ही हो दिये मैं आपको बताना चाहता हूँ सर कि हम सिपाही महज एक सरकारी मशीन नहीं पुली स्थाने के बार हमारी भीग दुनिया है जो आपके बताय रास्ते पर चलते हुए न जाने कहां खो गई तो अभी तक यही है मंदिर नहीं गया मैंने तुसे कहा था न बेटे मा मैं मंदर जा के क्या करूँगा चल तुने बौरी बहुत बना ली चल कर भगवान को भी मना ले बेटे तु चाहती कि में मंदर जाओं बगवान की पूजा करूँ हाँ बड़ा एसान होगा मुझ पर कहा लेकि जा रहा है इदर आप यहां बैट अच्छा जैमा जगदंबे जैमा दुरके जैमा काली जैमा सरस्वति अरे पगले तु क्या कर रहा है से लिए लिए मैं अपने भगवान की पूजा कर रहा किसीने सच कहा है क्योंकि भगवान एक ही वक्त हर जगा नहीं हो सकते ना इससे लिए उन्होंने महा को बनाया है मा तो ही मेरा मंदर तो ही मेरा सब कुछ है बावला हो गया है तू एक अधने इंसान की तुल्णा भगवान से नहीं किया करती बैठी अच्छा 1984 के दंगे यादे मा जब एक छोटा सा बच्चा अपने माबाप के लाश पर रो रहा था उस वोड़ भगवान नहीं तू आई थी मा मेरी असली माने तू मुझे सिर्फ जनम दिया है तुने मुझे जीवन दिया है मेरा वजू सिर्फ तुछ से है सिर्फ तुछ से है मा राखी को तू मैंने जनम दिया है मगर तू तू मेरी कलेजी का टुकड़ा है तुझे पाकर फिर भगवान से मैंने कुछ नहीं मांगा। क्यों जूर बोल रही हो मा? कुभा से लेकर शाम तक तुम भाईया की सलामती की पूजा करती रहती है। और फिर भी कहती हो कि तुम भगवान से कुछ भी नहीं मांगती। ए राकी, चुप, चलती है तू, क्योंके मां मुझसे जादा प्यार करती है। क्या? चलती हूं तुम से? माय फुट। अरे बाप, ने बाप, मां, यह तो फुल जवड़े के मून में आई है। शगरा करने नहीं, मैं आपसे सिर्फ इतना कहने आई हूं कि मैं कॉलिज जारी हूं। और आपकी परसे मैंने हजार रुपए ले लिये हैं। देखा मा, पुलीस वाले के घर में डाका। ए, डाका नहीं डाला। अपना हक लिया है मैंने। आपका नाश्ता लगा दिया है। जब आप मा बेटी का भरत मिलाब खतम हो जाए, तो क्रिपा करके खा लिजेगा। चलती हूं। बाई। बाई। बाई मॉम। देखा मा, राखी कितनी बड़ी हो गई है। हाँ बेटी, जब एटी बड़ी हो जाती है, तो मा की सीने का बोज बढ़ जाता है। कैसी बादे करती हूं मॉम। काय को कभी अपने सिंग भारी लगते। तुझे राखी की शादी की चिंता है ना। हाँ। फिकर मत कर, तेरा ये बेटा, अपनी बहन के ऐसी दुमदाम से शादी कराएगा, कि पूरी दुन्या देखते रहे जाएगी। देखा साब, एक हीरो कभी क्या जलवा होगा जो हकीम लुक्य का जलवा है। शल्ट। अरे ऐसी भी क्या जल्दी है साब। आपन भी इंसान है, काय को जानवर के माफिक घसीटता है। हैदर साफ, एक सूटा मिलेगा क्या। चुप चाप चल यार के जने, एक बार जजज तुझे पुलीस का स्टेडी में दे दे, फिर लॉक अप में तुझे खूप सिगरेट फिलाँगा। ये तो जजज का फैसला ही बताएगा। ग्रांट रोड में इनके बियर बार सें, और अपने बार में ये चकला चलाते हैं। यूर अनर, जिस्त वक्त ये पुलिस वाले हकीम लुका पर वेशा के नातकान काटने का इल्जाम लगा रहे थे। उस वक्त ये बेचारा ग्रांट रोड में तो क्या मुंबई शेहर में नहीं था। ये तो लखनव गया हुआ था पारिटी के प्रचार के लिए। ये नहीं पुलिस के मक्कारी का सुबूत ये है लखनव का इन टिकेट ये है लखनव के गेस्थाॉस का रिजिस्टर और ये रहानर ये है उस लखनव गेस्थाउस के मैनेजर ये जूट ़ोँता ये कुटकरनी। अगीम लुक का एक भड़वाए ये सलहरमी मासुम लड़्टों से घंदा विर्वाता है सुना सुना आपने योर अनर ये है हमारी मुंबई की आदरिनिय पुलिस अदालत में खड़े ओकर गालिया दे रही है अगली बार आपने इस अदालत में पेहुदा शब्दों का इस्तेमाल किया तो आप सस्पेंट कर दिये जाएंगे अदालत को मजाग बना रखा है बगएर सुबूत या गवाह के लोगों को पकड़ कर ले आते हूँ इस पार मैं आपको चेतावनी दे कर छोड़ रहा हूँ आइंदा इस तरह के मसले लाकर अदालत का वक्त जाया ना करें अब युक्त को बाईजत परी किया जाता है थैंक यू मिलार्ड अजार बार तुछे कहा है कोर्ट में तमीज से पेशाय कर वो हमारी कमीज भाड़े जा रहे और तु कहता है कि तमीज वर है क्यों अरुजन सहाब उतर गई ना कोर्ट में पतलून अपन बोला था वकील साब अपन डंके की चोट पे बोला था कि इस बार भी हकीम लुक्का ठूट कर दिखाएगा क्यों क्या उखाड़ा तुन्हें वो क्या है न साहब अप उन्चे दुश्मनी तुम्हारे लिए खतरा और तुम्हारी बहन के लिए भी खतरा तुम्हारी बहीं बहुत खूबसूरत है साहब लुक्या झौण है साहब गवार्जून, आइसें लिवार्वार्ष! अरजुन, ठागर हो गया तो! अरजून, भाई उठरो! एए खुलकरनी, जे जा रढ़े को! एए! समझाले अपने हिरों को! हाथ पर चलानों बहुत महिंगा पड़ेगा इसको! वर्दी उतरवा दूगा वर्दी तू मेरी वर्दी उतारेगा अर्जुन ले जा इसको ए जा रहा हूँ मैं लेकि समझा इस हीरो को वकील से दुश्मनी बहुत महेंगे पड़ेगी इसको जलो का बाई जल ना आई जिको लेकिए जाए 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 बस अर्जुन इनफ बहुत हो गया क्या बसकर तू साल हमेशे मुझे रोक देता है वो हरामी कुद देक कप लहक कीम लुगखा हमारे मूँपर थुकर चला गया और हम कुछ नहीं कर सके और तू कहता के बसकर यह देख दिखता है तुझे सरकार ने हमारी कमर में बंदुग लड़का दिये लेकिन हम इसे चलानी सकते और वो साले बेंट के ठके पीच सड़क पर कोलियां चलाते और हम ट्या करते क्या करते हम सिर्फ उन भड़वों को ले जाकर मेजिस्ट्रेट के सामने खड़ा कर देते और फिर वो पुलकर नी आकर उन्हें चुड़ा कर ले जाता है और हम क्या करते इसे हाथ में पकड़कर खड़े रहते है और है है वो मेरी बेंड के बार Questions नॉकUST कर रहा था दुखे में चुप बैटना कि मेरी बैण मेरी बैंड क्या लगा रहा रोक है राकिक तरस्कर अरजुन कुथ्स्तों के भॉक्ने का जवाब मैंने इन देता लेकिन अगर किसी रोज वो सुवर का बच्चा मुझे सही वक्त और सही मोड पर नजर आ गया न, तो मैं उसे काट कर गंदी नाली में बाहर दूँगा चलो उट, उस भड़वे के लिए दिमाग खड़ाब करने के कोई जुरूरत नहीं आप, चल चलते हैं तो जा, मैं और बैठूंगा हाँ भई, आप क्यो आएंगे आपकी जिननत के आने का वक्त यो हो गया है तो फिर शुरू हो गया अबे साले, जो दिल में है उसे जुबान पर लाने में शर्माता क्यो है उसने तो लाखो बार अपने प्यार का इजहार किया है और एक तू है के भाइदर, जाना जाता हूँ बबा आजकल किसी को नसियत देना ही गुना है और सुन, जादा मत पीना गाड़ी तुझे चलानी है सैया मोरा सैया सैया मोरा सैया मतन मलाई हूँ दिली से आई हूँ चकना बिलाई हूँ जिखले रे सैया और चमपाचा मेली हूँ बिलकुल अकेली हूँ मस्ती बिलाई हूँ जिखले रे सैया सैया मोरा सैया शादो कदर फिरा कोरा मेदन फिरो चलता है तन फिरा दयार नहीं है ऐसे जवानी है दुनिया दिवानी है उपी दिवारा वंजा वंजा सैया मोरा सैया सैया मोरा सैया यह झादो यह झादो सैया मोरा सैया सैया मोरा सैया दिल्की कमानद पे अले दिल्की कमानद पे पपली कमानद पे आई दुर्ली मानद पे आज्ञा आज्ञा आज्ञार इस्जिन यहीं क्या देखते तक मधिए विपती है क्यों आफो गॡ्लूना घोकातो चनगार डिशिनके दोicked दीशंगई सैयों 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 बयाँ पकड़ पुर्चिन्या सैयों पुरा सैयों क्कीतों दोधिर शतुरा फ्रिफ्टों बयाएmi, क्कीतों प्रखेट, यहां सैय ci煌. चोले भी सता आये रमा सब्सक्राइब भीत WORौ भिलने जोब वाभा सत्य हमें पुझे लिए उच्छक नावियाए उच्छक तेरे साया उच्च बच्च पिली उपल कुल रखी उच्छक तेरे साया साया, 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 साय रोज की तरह आज फिर तेरा शेख तुझे फ्लाइंग किस देकर निकल गया हमदर्थी के लिए शुक्रिया अरे जननत एक से एक मालदार तेरे कदमों में बिच्छे रहते हैं और तू है कि एक पुलिस वाले पर मर मिटी है आखिर ऐसा क्या है उसमें तू नहीं समझेगे मेरी जन मालदार और दिलदार तो इस बार में टके के भाव मिलते हैं मुझे तो यहां हर मर्द की नजर में सिर्फ भूक और हवस नजर आती है लेकिन अर्चुन अर्चुन की नजर में मुझे इमान और इस्सत नजर आती है अरे पगली, आखर कप तक उसके इंदिजार में यूही बैठी रहेगी? सारी जिन्दगी, और अगर ये जिन्दगी कम पड़ी न, तो अगली जिन्दगी भी उसी के नाम कर दूँगी ये जो मैं अगुठी अपने गले में डाल की गुंती हूँ न, इसे तो मुझे सिर्फ अर्जनी पहनाएगा ये नहीं समझेगी ये जिन्दगी वेड़ी के अरि एटा कहां कि वेड़ी के वे अर्वापी ये वेड़ी है वेड़ी वेड़ी हा येड़ी कि पैचाना अप उनको लुक्का है हकेम लुक्का गुर्था क्या है साव एक दाम मस्थ हादिया मस्थ कौला मालक कौला अभी तक नद नहीं होती है एक से एक मस्थ चाविया अप उनके पास तुम मांगेगा तो रोज तुमको नया देगा अब उनसे इज़त से बात करने का क्या है इज़त से बात इज़त तर लोगों से की जाती है बढ़ों से नहीं आए बढ़वा किसको बोलता है रहे यह सड़क देख एक दम संसान ना बंदा ना बंदे की जात इधर पन देख दूर दूर तक कोई दिखाई नहीं देता अगर इस वक्त विदरिच अपन तेरे को टपका डालाना तो साला किसी को कोई सबूत कोई गवा नहीं मिलेगा के कौन ACP अरजुन राना वद को टपका कर चला गया बस कल सुबा अकबार में तेरा फोट हो और कल रास से तेरी पहन अप उनके जीप ने जलता हूं सोच ना जो अपन बोला अप उनके लिए काम कर नहीं तो दाय लावारिस मौत सच बोलता है समसान सरक लावारिस मौत अगर मैं से यह मारतूं तो एलुका अबोल या बोला तेरी को मश्वरा दिने का बहुत बहुत शुक्रिया मश्वरा मश्वरा यावा आव अ हुआ लाव वाव हुआ लाव लाव ब्रोडान ट प्रूये में लिणांना धुर गोगाने लुर वाँ बाँ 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 इुर याँ बाँ आ। बाँ लिख त आ Ahhhhh! Ahh! Ahhhhh! Aaaahhh! AaaAaAaaaah! Aaaah! Aaahh! Yedek! Sumsen sarak. यह देख, नपंदा नपंदे की साथ और कल अबार में, मेरी नहीं ती तास विच्चफफगी, लवर इसमट जेख, यह अपंदा यहीं नपंदा में जाफंदा यहीं यहीं अदो अर्जुन रनावाद तुम्हारे कल रात के कारनमे ने मंबई शिहर और सरकार को हिला कर रख दिया है और तुम्हारे सथ्याकान में जारे पुलिस पो est को कलंगित कर दिया है हिए देखो यह देखो यह देखुत कोई हमें बर्दी वाला घंडा तो कोई हमें वर्दी धारी राक्षस कहे रहा है राक्षस तुम्हें इसका दंड भुगत न होगा उस कागज पर लिखो कि गुसे में अपना आपाखो कर तुमने यह खत्याकांड किया है यह खत्याकांड मैंने गुसे अपरिती शोद में नहीं आत्मरक्षा में किया है, it was an act of self-defense. Act of self-defense, my fault? बेवकूफ मह समझी आप हमें, आत्मरक्षा में कभी कोई हमलावर के शरीर की सत्रा हड्डिया नहीं तोड़ता, पीठ के बल उसे लिटा कर उस पर अपनी गन की पूरी मेगजीन खाली नहीं करता, यह रही, याज की गई अटॉपसी की रिपोर्ट. क्या तुमने पुलिस नियमावली, पुलिस प्रोसीजर कोड नहीं पढ़ा, सबसे पहले अपराधी को चेतावनी दी जाती है, फिर हवा में, उसके बाद पैरों में गोली चलाई जाती है, और फिर, तुम कंट्रोल रूम में भी तो इनफॉर्म कर सकते थे, यह राइट सर, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, जब उसका रिवॉल्वर मेरी कंटपटी पे था, और उसका घुड़ा दबने ही वाला था, तब मुझे कंट्रोल रूम फोन कर लेना चाहिए था, फिर हवा में एक फायर, और उसके बाद उसके पैरों में गोली मार देनी चाहिए थी, यह राइट सर, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, सर, वो हरामजादा, मुझे मार कर, मेरी बहन को कोटे बिठाने की बात कर रहा था, उस वग मुझे इससे ये कहना चाहिए था, कि भाई सब रुख जाएए, एक पुलीस वाले को मार कर, उसकी बहन को कोटे बिठाना कानून जुरूम है, मापी चाहता हूँ, सर, लेकिन अगर मैं आपके बता है, रस्ते पे चलता, तो मेरा नाम यहाँ नहीं, पुलीस थाने के बाहर, शहीदों के लिस्ट में लिखा गया होता, और आप यहाँ बैट कर चीख चिलाट नहीं कर रहे होते, बलके आँखों में आसो लिये, मेरी गोली से चलनी की कई लाश को, तिरंगे में लपेट कर, ब्योगल बजा रहे होते, शाद आप, बत्तमिजी और बेशर्मी की भी कोई हाद होती है, देखा, देखा अपने सर, मैं तो कहता हूँ, इसे हत्यारा घोशित करके, हमें एक मिसाल कायम करनी चाहिए, अगर आप एक इमानदार पुलीस ऑफिसर के खूंद से, पुलीस की निकमी और नाकार इमेज को दोना चाहते हैं, तो आपका सुआगत हैं, किसी के पास कोई सबूद नहीं, कि ये किलिंग्स मैंने की है, मौकाई वार्दात पे, ना आप मौजूद थे, ना आप, और ना आप सर, सर, आप मुझे सिर्फ हत्यारा खोशित कर सकते, साबित नहीं कर सकते, और ये बात मैं नहीं, अदालत में मेरा वकीग गएगा, और किसी के पास कोई जवाब नहीं होगा, सर, इस हकीम लुका के खिलाफ, 38 मुकद में चल रहे थे, और सुवर पुलीस थाने को घर, अदालत को चकला, और मुझ जैसे पुलीस वालों को अपना भड़वा समझ लगा था, क्या उखाड लिया था मने उसका? सर, बारा साल की इस पुलीस की नौकरी में, मैं इनके हाथों हजारों मौते मरते आया हूँ, मेरे पास सिर्फ दो ही रास्ते थे, या तुम इन लुका के टुकड़ों पर बलने वाला कुटा बन कर, कानून की दलाली करता, या फिर, ये वर्दी उतार कर, नामर्दों की तरह, सब कुछ चुपचाप से दा रहे था, नो सर, मैंने दलाया नामर्द बनने से, इंकार कर दिया, सर अगर ये मुझरिम, अदालत से बर्यों कर, निर्दोष नाकरिक बन कर आजाद खुम सकते, तपरेने मार कर, मैं इंस्पेक्टर अरजुन रणावद, खुले आम निर्दोष नाकरिक बन कर, आजाद क्यों नी खुम सकता, क्यों, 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 और कुछ कहना है तुम्हें, नो सर, तुम जा सकते हो, कहता तो बिल्कु सकते है सर, लेकिन अफसूस, क्या ही क्या जा सकता है, यही तु सोचना पड़ेगा जाज़व, कि ऐसे हालात में, हमें क्या करना चाहिए, नहीं जणाब, अरजुन को सजा देना, इस समस्या का समाधान नहीं है, तो फिर क्या है समस्या का समाधान, एंकाउंटर, एंकाउंटर? जी हाँ, हम मुठ भेड में उन्हें पकड़ेंगे नहीं, बलके उनका खात्मा कर देंगे, उनका एंकाउंटर कर देंगे, जब अपराधियों को अपने सर पर, हमारी ध्याशत मंद्राती हुई नदर आएगी, तब उनके पास सिरफ दो ही रास्ते होंगे, समर्पन, या मृत्यों, सरंडर, और डेट, और तभी एक अपराध मुख्ट समाज का सपना साकार हो सकेगा, क्या आप इसके लिए तैयार हैं? आप क्राइम कंट्रोल स्क्वाड तैयार कीजिए समर्सिंग जी, हमारी सरकार आपके साथ हैं, आपको दमकाने की, आपको खरीदने की, या फिर आपको मारने की तमाम कोशिश की जाएगी, अगर लालच जटार से मेरे किसी सिभाई के कदम लड़ खड़ाए, तो मैं उसे कुली मार दूँगा, और अगर सर मेरा इमां टक मगाया, तो अपको मुचे को लिमां दिचेगा, हाता, शजगी हातार इगातां! कि कि अ कर अट एक हता हम जाओ कर थे थे दिनके बाद साग क्र फिर्फ कर तरह मैं जो बंढ़ एफ एफ्टन ए जर्फैना स्थार एफए, पाइसे लाय किने, नही पुलीस? अमे खागी को दे, पीदो में! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आपका सिर्फ नाम सुनके जिस मुंबई पुलिस का मूद निकल जाता था वो इस पुलिस आज तेरा दिन में अपना सप्ता ही छोकरा लोग को टपका डाला हाँ भई 25 साल यहां बैठके जिस मुंबई पे हम हकुमत किया न उसे 25 सी दिन में हिला डाला यह मुंबई पुलिस पुलिस आज की तारिक में मौत बन गली है भाई ना गिरिफतारी ना सरंडर टेरेक खलास करने को बोलता है हो कमिशनर भाई वो साला सी एम का हाथ है पुलिस के सर पर तब ही तो साला दो टकिका इंस्पेक्टर बोलता है कि जफर सुपारी हमारा क्या उखाड लेगा मैं बोलता है भाई तुम्हे एक आवाज करो अभी काभी मुंबई ढाकर उस पुलीस कमिशनर के भेजे में गोली ठासता है मैं और बताता है मुंबई पुलीस को कि जिंदा साफ पे हाथने डालने का भी माजित लगा उस साले आपोजिशन लीडर काशी तरवेधी को फोन उसको बोल पुलिस वालों को धलितों माइनारिटीज और भे गुनाहों का हत्यारा बताकर विधान साबा में हंगामा खड़ा करवादे फर्जी इंकाउंटर के नाम पे प्रेस के जरीए सरकार और पुलीस का जीना हराम कर डालो कुर्सी हिला डालो उस साले सीम की ये सीम और कमिशनर को बताएगा मैं जिस सरकार के बल पर उचकते हैं न ये लोग उसे यहां बाहर मुल्क में बैठकर चलाता है जफर सुपारी जंगल राज फीर गुंडा राज बना दिया है सरकार को और और ये पुलिस वाले ये पुलिस वाले तो वर्दी पहन कर हत्यारे बन गये हैं हत्यारे अरे न वारंट न गिरफतारी न कोट कचेरी सीधे मौत मैं आपसे पूछता हूँ सीम साब ये क्या हो रहा है क्या हो रहा है हत्यारे पुलिस हाई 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 त्रिवेदी जी, अगर विधान सभा की तरह यहां भी हंगामा करवाना है, तो फिर इस मीटिंग का क्या मतलब है? आखर समस्या क्या है आपकी? समस्या नहीं, सवाल है, मंबई शेहर की सड़कों पर खून की होली, कब तक खेलती रहेगी आपकी यह पुलिस? कब तक? तब तक, जब तक इस शेहर का आखरी गैंक्स्टर खत नहीं हो जाता, जब तक क्राइम फ्री स्टेट का मकसद हासल नहीं हो जाता, तब तक ओ मुखमंत्री जी, जरा समझाईए अपने सरफरे कमिशनर को, कि ये दलितों और माइनॉरिटीस के खून की होली खेलना बंद जरे काशी तरवेदी जी, खून की होली आप जैसे पॉलिटीशन्द खेलते हैं, पुलिस नहीं मंदिर मसज़िद के नाम पर देश को लड़वाया किसने? तुमने? बिहार में यादवों को ब्रामन से, यूपी में ठाकरों को दलित से, और गुझरात में हिंदू को मुसलमान से लड़वाया किसने? तुमने चंद वोटों की खातर भाई से भाई को लड़वा कर उनकी लाशों पर सत्ता की रोटी सेखना आप जैसे नेताओं का काम है, पुलिस का नहीं ए, मानवादिकार के भखशक यूमन राइस स्वाय लेटर मुझ पर इल्जाम लगाता है, मुझ पर तेरी इस सत्तिनारान जोशी की सरकार को तो मैं चुटकियों में गिरा दूँगा, चुटकियों में तख्ता पलट दूँगा तेरा समझा तुझे कमिशनर से हवल्दार बना दूँगा काशी त्रिवेदी किसके हुमन राइस की बात कर रहा है तू उन गुंडों की, जो इनसान को इनसान नहीं समझते हैं जो बेकसूर लोगों पर गोलिया चलाते हैं उनकी बीवियों को विद्वा और बच्चों को अनात बनाते हैं काशी त्रिवेदी तो उन लोगों की हुमन राइस की दूआई दे रहा है जो यूमन है ही नहीं उनके साथ कैसा यूमन कंस्टरेशन दे आर इन्यूमन पास्टर्ड्स वो सिर्फ एकी जबान समझते हैं इसकी खामोश तो ठके की पलिस अफसर तू इनके बल पर उचक रहा है ना इस मुख्यमंत्री के दिन तो हवा हुए और इस कमिशनर का तबादा तो मैं मुख्यमंत्री बनते ही करवाऊंगा और रहा तू तो तुस्से हर रोज सलामी ना करवाई तो मेरा भी नाम काशी तरिवेदी ना है तो फिर मेरी भी एक बात सुन ले काशी तरिवेदी जिस दिन मुझे तेरे खिलाफ कोई गावा मिल गया उस दिन तो चीफ मिनस्टर की कुर्सी पर नहीं अपनी अर्थी पर लिटा होगा पर काशी तरिवेदी मेरा एक वादा है तुझ से कि तुझे कांधा दाने एक लिए एक आदमी भी नसीब नहीं होगा अपने शेहर को गेस्टापो बना दिया है पिछले तीस दिनों में आपने शेहर की सटकों को खून से रंग दिया है इसके बारे में आपको क्या कहना है क्या ये लोग तंत्र की हत्या नहीं है माना होता के नाम पर कपतक हत्याई करवाते रहेंगा पोलिस और गुंडों में फर्क ही क्या रहे गया है एंकाउंटर आपकी मजबूरी है ये लालच एंकाउंटर इस मुद ओड़व डेमक्रेसी इस डिक्तिर्शिप एंकाउंटर के नाम पर हत्याई करने की ज़रूरत ही क्या है जरूरत है सक्स जरूरत है आपको क्या लगता है जब हम उन्हें ग्रिफ्तार करने जाते हैं तो क्या वो मुझरिम फूलों का हार लेके हमारा स्वागत करते हैं नहीं वो खतरनाक हत्यारों से और गोलियों की बोचार से हमारा स्वागत करते हैं तब अपनी आत्मरक्षा में गोली चलाना, हमारा मानवा धिकार है, हमारा लोक तांत्री का धिकार है। क्या सारे human rights, criminals और terrorists के ही होते हैं, क्या सिपाही का कोई मानवा धिकार नहीं होता? क्या हम सिपाही, इंसान नहीं? Mr. Encounter Specialist, जफर सुपारी ने Encounter Squad के हर अफसर को चांद से मार देने की धमकी दीए, उसने पूरे Encounter Squad की Hit List बनाई चीए। वो भड़वा क्या Hit List बनाएगा। Hit List तो हमने बनाई हैं। ये लाल निशान देख रहे हो, इतने खुदा को प्यारे हो चुके हैं। और बाकी के होने वाले हैं। Yellow Hit List और कल अपने अकबार में चाप देना। अगली बार जब Zafir Supari टेलफोन पर इंटव्यू दे तो उससे कह देना कि हमने उसकी जमात और उसका नाम राशन काट से काटना शुरू कर दिया है। प्रूप्यू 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 वाई अलो एए घर तक छोड़ने आओ यार अंदर नहीं बुलाओगी आम इन चाय वाई ओ चाय वाई हाँ हाँ आशिक हैं आपके प्यार करते हैं आपसे अरे इतना हक्तो बनता है यार तो आईये मिस्टर विवेक आचार्य प्लीज अंदर आईये आपको चाय भी पिलाई जाएगी और साथ ही भाईया से भी मिलवाय जाएगा वाट भाईया घर में अंदर है पुलीस वाला है कब घर में कब पुलीस टेशन में कब किसका इंकाउंटर करने चली जाते हैं ये तो उपर वाला भी नहीं जानता अच्छा तो रेका जी आमें राखी जी मैं चलता हूं क्यों चाई वाई नहीं पीजेगा चाई अब तो हलक से पानी भी नहीं उत्रेगा क्यों डर गये ना है शिप डर गया अरे तुम्हारे भाईया से तो पूरा शहध़ डरता है वो मुसे कम और बंदूग's से ज्यादा बाते करते अरे फुद्ध से नहीं मिलोगे तो तो मेरा हाथ उनसे कैसे मांगोगे? माडम, ये जिम्मिदारी आपकी है. मिस्टर विवेक आचार्या, सन ओफ जस्टिस आचार्या. भाईया से तो मैं बात कर लूँगी, लेकिन आप अपने डैट से कब बात करेंगे? उनकी फिक्र तुम मुझे पे छोड़ दो. एक बार हमारी शादी का केस उनकी अदालत में पहुचा, तो उनका फैसला हमारे ही हक में होगा. Cool? Love you. You take care, okay? Bye. Bye. राख्यारी. तुम लग चाओ. मैं देक्ता हो से. Bye. Bye. हाई भाईया. भाईया, वो, वो एक लड़का है. तुम्हारे कॉलेज में पढ़ता है. पियासी फाइनल येर. नाम विवेक अचारिया. जस्टिस अचारिया का बेटा. और तुम दोनों एक दूसरे को चाहते हो. आपको किसे पता भाईया? पुलीस वाला हूँ, कोई दूद वाला नहीं. सारे शहर की खबर रखता हूँ. मेरी बहन कब कहां किससे मिलती है? ये भी मुझे पता नहीं होगा. बेवकूफ समझती मुझे. क्या तुम प्यार करती हो उससे? नहीं. वाट? हाँ. मुझे देखो. पुलीस तुम्हारी बहन को अपने घर की बहु बनाना मेरे लिए फक्र की बात होगी. लेकिन याद रहे हम लड़के वले हैं. हमारी कुछ शर्टे हैं. ये सगाई कल होगी. कल सर? सर मगर हमें इंतिजाम के लिए थोड़ से वाग चाहिए. नो, नाथिंग डूइंग. सगाई कल ही होनी चाहिए. इस नाउडर. मगर सर? बरखुरदार जल्दी, तुम्हें नहीं जल्दी हमें है. कल तुमारी बहन ने इरादा बदल दिया, तो मेरे नलाइक बेटे को इतनी अच्छी बीवी, और मुझे इतनी अच्छी बहू, तूसरी नहीं मिलेगी. इसलिए सगाई की रस्म कल यहीं पूरी की जाएगी. सोनी येत्तो सोनी मेरी जाने लगदी, जाने लगदी, जाने लगदी. है! सोनी येत्तो सोनी मेरी जाने लगदी, हीरी येत्तो सोनी मेरी जाने लगदी, आख जदो खोले दिल खाए, हिच कोले दिल खाए, हिच कोले बोले बोले दिवानी मेरी जाने लगदी, दिवानी मेरी जाने लगदी, ओ, सोनी ये तो सोनी मेरी, हीरी ये तो सोनी मेरी, सोनी ये तो सोनी मेरी जान लग दी यख जद खोले दिल खोए, हीच खोले दिल खाए, हीच खोले बोले बोले दीवानी मेरी जान लग दी दीवानी मेरी जान लग दी कि तो आई झाल न हुआ हर रिमा है रिमा है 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 सपना तेरा सपना रखना सोजा रखना मखना क्या लगता है सचना और तेरा सचना हो टोले तो मंगाले तोने दोले चढ़ जाओंगी घर से तो जाना होगा दिल से लजाओंगी सोणी ये तो सोणी मेरी ये तो सोणी मेरी जान लगती अख जात खोले दिल खोएं हिच कोले दिल खोएं हिच कोले बोले दिवानी मेरी जान लग दी सोन यात सोन मेरा यार लग दा अख जात खोले दिल खोएं हिच कोले दिल खोएं हिच कोले बोले दिवानी मेरा यार लग दा कि रांजा मेरे यार लग दा दिवाना मेरे यार लग दा है तर आप का इनफॉर्मर पांच्सो पच्पन आप से मिलना चाहता है बेज दो संदर ड़्यक सर सलाम साहिब आओ अब बोलो क्या खबर लायो साहिब एकदम डिफनीट खबर है वो जफर सुपारी है ना उसने कमिशनर साहिब को मारने की सुपारी दिये लाये और जफर सुपारी का में हिट मैन है ना वो पपू कालिया मास्टर पिलानिंग कर रहे ला ऐसा है और अपने काम को अंजाम देने के लिए वो आज रात केन के नाइट कलब में अपने चारपाश सूटर से मिलने वाला है ठीक है तुम जा सकते हो सलाम साहिब आञे झाद कते है जाजग माही जाजग माही सलाम बचलων के बनाई आर माही सया कच चाहँ मरहबा मरहबा खुस्न ने पहनी आग की चोली फिर भी इश्क ने आख न खोली लुना तुने मुझे को फिर सलम इश्क के दर्या में दूबे हम मर भी कहे ना होगा वम तेर ये फिर लेंके जनम दिल परिशान है तिरा रहान है तो जाने होगा क्या जचनावा, जचनावी, जचनावी जचनाव मुझी कर उतका है तुआ, कभी समझेगा तू पिया ये तर्ग बढ़िया, होश उड़े मैंने दिल तुझे को दे दिया मैंने जचर पिया, कभी उपना गिया, तिरा नाम ये को ने लिया मैंने सोच लिया, बदना है वन्हें मेरा ने कभी जो गिया मैंने जचर पिया, कभी उपना किया, तिरा नाम ये लिया मैंने सोच लिया, बदना है वही मेरा ने कभी जो गिया मैंने सोच लिया, बदना है वही मेरा ने कभी जो गिया मैंने सोच लिया मैंने सोच लिया जूम रहा है मस्ती में प्यासा है तेरा साथी तुर मेरी महाबबत कारव है तुरी जारे कि मैं प्यासी एक आउख है तेरे गाबा है एक आउख में पाशी तुर मेरी महाबबत कारव है तुरी जारे कि मैं प्यासी एक आउख में तेरे गाबा है कि आउख तुम में है पाँशी तुम में निश्वान जै मेरा लिवान जै ठांचाइने उदार जार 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 तुम में निश्वान जै में निश्वान पपुकालया यूर अर्ष्ट यूर अर्ष्ट हत्यार भेक वर्णा में लड़की को चांद से मार दूगा मैं कहता हु हत्यार भेक वर्णा लड़की चांद से जाएगी मैं अगरी बार कहता हूं अर्ष्ट हत्यार भेक प्रक्रांद भुषी करें What the time are back च्रांदो przेleen फ्राँिर एक्रांदो याक्रांदी इ defines काशी तरिवेदी, मैंने तुझे दूद वाले से उठा कर नेता बनाया माइन आइठी के MLA, आपोजिशिल का लीटर बनाया किसके बास्ते है? इस दिन का बास्ते? वेदान सबह में बैठ कर दूद देने का बास्ते? एक आशवी, पपो कालिया पन गया, एक एक करके अपनका सारा विकेट डाउन कर डाला तेरे उस पुलीस कमिश्रन ने 25 साल का मुंबई शहर पर मेरा हकुमत बर्बाद कर डाला तुमारा मुंबई पुलीस और उधर, I.S.I. के सामने मेरे मुंपर कालग पुत्वा डाला कुछ करो नेता जी, कोई रास्ता ढूंडो, हमें इस मुसीबत से निकालो रास्ता तो हमारे पास है, जफर भाई लेकन पैसा जरा जादा लगेगा मैं सोची रहा था के पैसों के लिए तुमारा मुं का फटेगा भाड़ो, भाड़ो अपना मुं तो ध्यान से सुनो जुपारी मुख्यमंत्री सत्यनारान जोशी के सरकार सिर्फ ग्यारा इंडिपेंडेंडन्ट एमेलिस के समर्थन पट्टिकी है और इन 11 में से 9 विकिने के लिए तैयार है कीमत है साथ करोड यानि साथ करोड में तुम मुख्यमंत्री बन जाओगे ठीक है काशी गिराव सरकार तुम्हे साथ करोड कल पहुँच जाएंगे तो समझ लो जफर भाई आप मुंबई शहर के प्रधान मंत्री बन गए संत्री से मंत्री तक हर कोई अपना आदमी सरकार हमारी और सल्तनत तुमारी विशेश समाचार आज तक कल शाम पांच बजे सत्यनाराण जोशी के नव निर्दल्य विधायकों ने जनता पर हो रहे पुलीस के अत्याचारों के नाम पर सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया है असंतुष्ट विधायकों के साथ सुला करने के लिए मुख्य मंत्री जी इस वक्त अंतिम प्रयास कर रहे हैं विशेश बुलिटिन समाप्त बंदना सचनानी मुंबई आज तक बज़ात कहीं के खबर मिली क्या वही काशी त्रिवेदी के सियासत के बाजार में नेता लोग सबजी की तरब बिक रहे हैं और सत्य नारेंट जोशी की सरकार गिर रही है इसका मतलब जानता है तू अब नेक्स केजुल्टी हमारे कमिश्टर साब कर ट्रांसफर होगा कि जी तो चाहता है इन मादर जातों को भून के रख दू इस सालों ने राजनीती को वैशा बना कर चकले पर बिठा दिया हुआ हुआ है हुआ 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 है हम त्याक पत्र देकर समर सिंग जी लोक तंद्र की हो रही इस निलामी में हम हर्के शामिल नहीं हो सकते कि मैं जानता था आप ऐसा ही करेंगे और आपको शुबा भी यहीं देता है कि यह लेजिए समर सिंग दिये कि और एक आगस पर आपके दस्थकत कि मैं कुछ समझा नहीं सर यह आप मुझे क्यों दे रहे हैं मेरा इस्तिफा मंजूर होते ही और कुर्सी छोड़ते ही नई सरकार आपके उपर एंकाउंटर्स के नाम पर निर्दोश नागरिकों की हत्या का इल्जाम लगाएगी कि तब आप इस कागस पर उन एंकाउंटर्स को मेरा लिखित आदेश बताकर आरोप मुक्त हो सकते हैं इस विश्वास के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद जोशी जी लेकिन आप जैसे निश्कलंग नेता को कलंकित करके स्वायम आरोप मुक्त होना मुझे मनजूर नहीं है लेकिन समर सिंग जी वे शायद आपका तवारला करतेंगे मेरा अखबार बाजी करेंगे एंक्वारी बिठाएंगे आप चिंता मत कीजिए जोशी जी मेरे आपके करमों का निर्णय अखबार नहीं कितिहास करेगा अफसोस मुझे सत्ता छोड़ने का नहीं बलकि इस बात का है कि अपराद मुक्त समाज का हमारा भियान अधूरा रह जाएगा मेरे बाद आपको रास्ते से हटा दिया जाएगा हमारे हमारे मकसब का क्या होगा आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए मुख्यमंत्री जी मैंने अपने नौजवान सिपाईयों के दिलों में ऐसी आग भड़का दी है कि सरकार बदल जाने पर भी ये अंडरवर्ड वले कुछ नहीं कर पाएंगे उनका उसी तरह से एंकाउटर किया जाता रहेगा जैसा के किया जाना चाहिए समर सिंग जी मुझे आपके साथ काम करने के उसर पर सदा गर्व रहेगा मुझे भी इस वर्दी को पहन कर ऐसे ऐसे लोगों को सलाम करना पड़ता है जो समान तो क्या अब मान के लाइक भी नहीं होते लेकिन मैं आपको प्रणाम करता हूं सर आप राजनीती की दलदल में रहकर भी निश्कलंग बने रहे हरा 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 हर्म यह यह मुन्ना यह बद्री कि हम तुम से कहें थे ला़ जोड़ेंगे तोड़ेंगे लड़ेंगे लड़वाएंगे तल बनाएंगे बिगानेंगे पर एक रोज एक कुर्सी पर बैठ के दिखाएंगे वो दिन आ गया रे मुन्ना अब हम इस प्रदेश के राजा हैं और बागी सब हमरी प्रजा सुनो भाईयो तुम सभी मंत्रियों संत्रियों और अफसरों की इमानदारी क्या इमानदारी गुजरे हुए मुख्यमंत्री के साथ गुजर गई क्या अब हम जो कहेंगे वो आदेश होगा हम जो बनाएंगे वो कानून होगा सर कहो भोजले ग्रह मंत्राले से मेरी ट्रांसफर का ओर्डर लेकर आए हो आपको कैसे पता सर मैं जानता था सरकार बदलते ही नेताओं को अफसरों का तबादला करने की पुरानी बेमारी है भोजले समझाओ इन नेताओं को तब आदलों से इलाके बदलते हैं इरादे नहीं तानल जी तुम अपना ख्याल रखना और मुझे बराबर खत लिखते रहना तो मेरी ट्रांसफर की खबर आप लोगों को भी मिल गई इसमें परेशान होने की क्या बात है ऐसा तो आए दिन होता ही रहता है मगर सर जिन लोगों ने तेरा घंटों में सरकार और तीन घंटों में आपको बदल डाला ऐसे लोगों से भला दस बारा हजार की तुनखुआ पाने वाले हम जैसे सिपाही कैसे लड़ सकेंगे अवस्ती इस वर्दी की कीमत पैसों में लगा कर तेश भर के मानदार सिपाईयों को काली मत दो अवस्ती पैसों के लिए आतंक वादी लड़ते हैं सिपाही नहीं सिपाही सिर्व अपने वतन की इज़त और मुल्क के हिफाज़त के लिए लड़ते हैं सॉरी सर बेटे वो मेरी जगा दूसरे व्यक्ति बदर सकते हैं हमारे संकल्प और विचार नहीं सर आज से आपका संकल्प हमारे कर्टव्य होगा अब आपके दिल की आग हमारे दिलों में जल रही है सर सर जो आपने क्राइम फ्री स्टेट का सपना देखा है उससे अब हम पूरा करेंगे यही आपको हमारी गुर्दक्षना होगी ठैंक्स मेरे दिल की आग अपने दिलों में जलाकर तुमने मुझे अमर कर दिया है इस वक्त मैं तुम सब में अपने आपको देख रहा हूँ मेरा अशिर्वाद तुम्हारे साथ है अंत में विजे सत्य की ही होगी सत्य में वजयते साथ करोड खर्च किया है सरकार बनाने और किराने में उसके बदले में साथ नहीं छेसो नहीं 36,000 करोड मुंबई वालों का खून चूस कर वसूल करोंगा मैं बिल्डर से लेकर एक्टर और डॉक्टर से लेकर प्रड्यूसर तक किसी को मत छोड़ो उनसे बोलो जिन्दा रहना है तो हफ्ता बेजो बीवी बच्चों की सलामती चाहते हो तो जफर को पैसे बेजो मुंबई शहर में धन्दा करना है यहां तक कि मुंबई शहर में सास भी लेना है तो जफर भाई को सलामी का पैसा बेजो येडा ये सला पॉलीस वाला घर में घुस घुस के माराना मेरे चोक्रे लोगों को इनके भी घर में घुस घुस के दमकाओ इनकी माँ, बहन, पीवी और बच्चों को न माने, तो काट डालो आलो जालों को बताओ पुलीस को तरना मांगता अपने इस पाप से इस तफार सुपारी से Bye You take care You too Bye Bye Mom Where are you? Mom Where are you? It's time to come to come You won't have to kill the temple Mom Mom Where are you Mom? Mom too Mom too I will definitely ask you in the house Mom Darren And Mommy That's the all Mom Mom Next Mom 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 जालो, जालो जालो, जालो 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 ऑुट गवरामाथ, तेरे को मारने नहीं, समझाने आया हूँ. जफर सुपारी को जानती है न तू, भार गाह रहता है, पर अख्खा मुंबे पे राज करता है, तेरे इंस्पेक्टर भाई जैसे लोग, मालिश करता है जफर सुपारी का, समझा अपने इंस्पेक्टर भाई को, जफर को बाप और एड़ा को बड़ा भाई मानने का, रोज स अगली बार समझाने नहीं आएगा मैं, तेरी इस मा का तुकड़ा तुकड़ा करके, तेरे को उठा कर ले जाएगा सुब आठ बजे घर से निकलती है, आठ दस को बस्टॉप से कॉलेज के लिए बस पकड़ती है, साड़े तीन बजे कॉलेज छूटता है, और तु, साड़े चार बजे घर पहुंचती है, तेरा पूरा टाइम टेबर, अख़्ा चोपड़ी, है आप उनके पास, जब चाहे अपन तेरे को टपका डालेगा, और वेसे भी, तिरी जैसे आइटम की जगा यहां पर नहीं, सफर भाई के हरम में है, आपन के पास, है, ओ शिट यार, क्या हुआ, जल्द बाजे में हम लोग राखी का गिफ्ट लाना ही भूल गए, अबे आली तुझे गिफ्ट की पड़िये, हम लोग अल्रेट है यार, राखी गुस्से में होगे, चलना है, यार, कि लाखी, कि अखी, कि अखी, कि अखी, कि अखी, आखे लोग, प्लिस, से नहां ही आखी, यार, जफर सबारिक आद्वी तू राखे किताली सजा के रख मैं तेरी सोगात लेके आता हूँ हाथ बोल छोपड़ा तू गोली कैसा लेना पसंद करेगा विस्की के साथ सोड़े के साथ पानी के साथ नहीं भाई या फिर टारेक्ट नहीं एड़ा भाई मुझे माफ कर दो माफ कर दू सालाओ कमिशनर के टाइम पर बहुत चरबी आगया था तुम लोगों को नहीं एड़ा भाई वो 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 मैं चाल तीन खोका कैश अपनी नई फिल्म का वर्सीज राइट्स, होम वीडियो और म्यूजिक का कॉंट्रेक्ट लिक्या चल जा लाता हूं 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 क्यों, क्या बोला था तु, हमारी मा के टुकड़े-टुकड़े करेगा, हमारी बैन को उठाकर ले जाएगा नहीं है अधर भाई हाथ उस दफर सुपारी के भड़वे चल, पहला देहशद मुंबई शर्म है अब धमकब पुलीस वालों को नहीं, अरजुन भाई हाँ, तोएड़ा, अब तू बता तू गोली लेना कैसे पसंद करेगा पानी के साथ सोड़े के साथ विस्की के साथ बोल या फिर नहीं, डायरेक्ट नहीं, नहीं मादरजात राखी हमारी बेहन है तू ने उसकी शान में गुस्ताखी नहीं की है बलकि खुद अपने कफन में मौत का आखरी कील ठोका है अर्जुन, बता दे दुनिया को कि हम भाई अपने बेहन के हिफाज़त में चान दे भी सकते हैं और चान दे भी सकते हैं ब्राइब अपने पॉष्पोण दे भी सकते हैं लगा अपने पॉष्पोण लगा चोटे, एडा का फोन है, हाई एडा बोल, बाई, यह लोग एडा को मार डाला, क्या, यह बक्त है तू, बक्त नहीं रहा, हकीकत बयान कर रहा हूं, सफर सुपारी, काउन है तू, मा बोव से, मा, बो, से, हाँ, महरास्ट्रा, पुलीस, सेवा, जफर सुपारी, नस्या, आएंदा मर्दों की बारात लुटने, हजडों की टॉलिक कभी मन बेचना, याद रखना जफर, तुम जैसे गुंडों के लिए, पुलीस से बड़ा गुंडा, इस दुनिया में दूसरा कोई नहीं जफर सुपारी, एक आखरी जिताओनी, तेरे लिए नो चाटशीट, सिर्फ टी फाइनल, यानि, देथ फाइनल, जैहिन, पुलीस टेशन में, बताओ, कौन किसकी रिपोर्ट लिखाने आया है, सबसे पहले तो आप मेरी रिपोर्ट लिखें सर, ये आपकी बहन, हर वक्त मुझा धंकाती रहती है, ये ना किया, तो अंदर करवा दूँगी, वो ना किया, तो हदकड़ी लगवा दूँगी, तो क्या गलत करती है? देखो ना भईया, हायर स्टडीज के लिए गवर्मेंट इसे स्कॉलिशिप दे रही है, और ये जनाब है, जो जाने से इंकार कर रहे हैं, भाईया, हमारी सगाई को अभी तीन हफते भी पूरे नी होए, और ये मुझे, तीन साल के वनवास के लिए कैनेडा भेजना चाहती है, नहीं भाईया, मुझे नहीं जाना, अगर तेरी जगब में होता, मैं तो सागाई के अगले दे नहीं निकल जाता, भाईया, श्ष्ट, इस अलाइफ टाम अपचुनिटी, इसे मिसमत करो, ये तो तुम मिल गई, अब उसे मत छोड़ो, और रहा, तुमारी मंगेतर का सवाल, तो मेरा नाह में अर्चुन रनाव में वो हराम सादा अर्चुन रनावत, एड़ा और मेरे आतमयों को कुत्ते की माफिक तडपा तरपा कर माँ जाला, और तु, सी एम की कुर्सी पर बैठ कर, अंडे देरा, अपने चूले गरम करा तु, नहीं नहीं भाई, वो क्या है के, बीच में मत भल, अगर तुने उन कोई गेम नहीं किया, तो मैं तेरी पूरी नसल का गेम कर जालूँगा, अगर भाई वो मैं, सुवर की आउलाद, अगर साठ करोड में मैं सरकार बना सकता हूं, तो साठ रुपे की गोली तेरे भेजे में उतार कर, तुझे, और तेरे पूरे खांदान को खालास कर सकता हू क्या हूँ अकशी जी, कौन था? बाप था मेरा, मेरी माँ का यार था, जफर सुपारी, अब यश्वन देश पांटे, तुझे पूरें से उठा कर, यहां मुंबई का पूरिस कमिशनर बनाया, किस वास्ते, है? अपने बाप के बारात में नाचने के वास्ते? बारात या कहरात में नहीं, पूरे धाय खोके देखर बनाओ, मुंबई का पूलिस कमिशनर येलो, सुना कुलकर नहीं, ये साला अपने धाय खोके को रोता है, अबे, समझा अपने बाप को, वो एनकाउंटर स्क्वेड वाले, जफर के आद्मियों का गेम बजा डाले, तु क्या भजिये ताला हाथा, है? अब जा, जाकर रद्द कर दे ये एनकाउंटर स्क्वेड, मेरे को बिलकुल नहीं मांगता है, ये पुलिस का दस्ता, समझा की नहीं? सब कुछ मेरे हाथ में नहीं है, काशी जी, तो फिर क्या है तेरे हाथ में, है? बाबा जी का घंटा? अरे मैं क्या इस देश का ग्रियम मंत्री हूँ? है? काहना सब कुछ मेरे हाथ में नहीं है, इ और उससे भी पहले हैदर एलिका सोचुँ हैदर आरजुन की आँख और कान दोनों हैं पूरा मुखविर नेटवर्क वो हैंडल करता है हैदर गया तो समझ लो कि आरजुन की रिड की हड़ी तूट गई You are right काशी जी हैदर का इंतजा मैं करूगा उसकी जाद को मुद्दा बनाकर मैं उसके तबादले की कोशिश करूगा कोशिश नए तबादला करो तबादला और वो भी दिल दी कर दो कर दो झाल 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 आर्जु साहब अले रुकिये रुकिये कहिए माना कि आप स्ट्रॉंग और साइलिन टाइप्स हैं जो अपनी दिल की बात जुबापनी लेकर आते हैं लेकिन आप अपनी इन आँखों का क्या करेंगे आप कह करेंगे हमारी कहने का ये मतलब है कि आपकी आँखों से साफ जाहिर है कि आप हमसे बेताहशा महबबत करते हैं और कुछ अच्छ तो ये बताइए अंगूठी गले में पहनी चाती है या उंगली में नाक में हैं? मजाक छोड़िये बताइए न उंगली में तो फिर हमारा हाथ थामिए इस अंगूठी को हमारी उंगली में पहनाईए और हमें अपना हमसफर बनाएए हमसफर जी पहले आप हमें इतना सफर अमत कराईए जी अंगूठी तो मैं आपको बाद में पहनाऊँगा फिर आप ये पहन लेजी जन्नत खुपसोरती ठकी विजाद अच्छ लगती जिस दिल को मुहबत हो जाए वो दिल तो काफिर हो जाए फिर रब रूठे या जग छूठे फिर दंभी आखिर हो जाए दमास्त दमास्त जब इश्क का जादू चड़ता है हर चीज बेगाने लगती है जब इश्क का जादू चड़ता है हर चीज बेगाने लगती है आशिक तो दिवाने होते हैं दुनिया भी दिवाने लगती है आखों में नशाचा जाए जीने का मजा जाए दल बहका बहका जाए कि लोगती है आए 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 प्राइब है झाल एक इश्क का दर्या सीने में तू पार लगाने आजा दू पार लगाने आजा दिल डूबा डूबा जाए तू इसको बचाने आजा दिल हाथ से निकला जाए दिल धड़का धड़का जाए दिल बहका बहका जाए अपार आजाओ देलियर गड़का अपार से निकला जाए लू जएका बहाने के गड़का णों आए लू बहात बाहने के याड़का जाए लू जाएक के तूएका जाएका जाएका हो एक चीज मुहबत होती है वो जान की आपत होती है ये जान का स्वोदा कर डाले ये ऐसी कायापत होती है दुआ माश् दूनाश् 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 हैदर अली यह रहा तुम्हारा ट्रांसफर ओर तुम्हारी जात की वज़े से तुम्हें एंकाउंटर स्कॉर्ड से निकाला जाता है तुम अपना चार्ज एसे पी अरजुन रानावत को सौंप दो लेकिन क्यों सर स्पेशल इंवेस्टिकेशन टीम इस वक्त मुंबई अंड मिसर्स का रवईय उन आइशा एईजंस के साथ नरमी का हो सकता है पसाफ साफ क्यों नहीं कहते Coin कि मेरा ट्रांसफर इसलिए किया जा रहा है क्योंकि मैं मुसल्मान हो और इसलिए मैं मुसल्मान मुझरमों का साथ कहने है यह देखिए ये गोलियों के निशान देख upper ये मुसलमान आतंग वादियों के गोलियों के निशान हैं मेरे रिवालवर्स से निकलने वाली गोली मुझरम से उसकी दाद या उसका मख़ब नहीं पूश्ती कि वा हिंदू है या मुसलमान इस रिपोर्ट से आप मुझे ये जताना चाहते हैं कि मेरी साथ, मेरा मजभ, मेरे देश दोई होने का प्रमान पत्र है अगर मैं अपना सर काट कर भी इस डिपार्टमेंट के लिए चड़ा दोना तब भी ने यकी नहीं होगा के हैदर अली एक सच्छा हिंदुस्तानी है, एक देशवक्त ओफिसर है No, I don't care नहीं, हैदर मत कर, अली नहीं नहीं करने मुझे ये नौक्रिय अर्जोन कमिशनर, हैदर अली वो मुसल्मान है, जो इस वर्दी के बगैर भी अपने मुल्क, अपने वतन के लिए जान दे सकता है ये अपने बहुत गलत के असर देश-द्रोही की कोई जात नहीं होती, ना वो हिंदु होता है, ना मुसल्मान सिर्फ मेरा राजबूद, ये आपका ब्रहमन होना हमारी देश-भक्ति का प्रमान पत्रा नहीं हो सकता ऐसी घटियक कम्यूनल सोच सैक्रोहाइदर अली जैसे मुसल्मान नौजवान को इस देश से दूर गलत रास्तों पे ले जाती है तुम समझते क्यों नहीं, ये फैसला यहां नहीं होम मिनिस्ट्री और डिरेक्टर जनरल अफ पुलिस के दफतर में होता है अगर हिम्मत है तो जो तुमने मुझ से कहा है वो बहां जाके कहो खमोश यानि पुलिस कमिशनर के सामने अपने बेल्ट उतार कर बोरिय डिपार्टमेर को गाली दे का निकला तुम्हारा वा बत्तमीज जोनियर साही है और हम सब सामप्रदाइक हैं, कम्यूनल हैं, क्यों, यही कहना चाहते हो न तुम अगर आपके सीनिस आपको बुला कि यह कहें, क्योंकि आप सरदार हैं, आप खालसानी आतंकवादियों का साथ देंगे और आपका ट्रांसफर पंजाब से किया जाता है, तो शायद आपको भी अच्छा नहीं लगता सर, चब आपको सिक टर्रे से लड़ने से नहीं रोका गया, तो फिर हैदरा अली खान को मुसल्मान आतंकवादियों और आईसा एजिंसे लड़ने से क्यों रोका जा रहा है बगएर किसी गवा या सबूत के, सिर्फ जाती कोई शक की बुनियाद मानना, अनकॉंसिट्यूशनल है, असब विद्धाने के सर, हमारा कॉंसिट्यूशन करम प्रदान है, बेस्ट मैन फॉर दे जॉब, धरम प्रदान नहीं सर, हैदर अली खान वो सिपाई है, जो अपनी वर्दी पर लाखों पेबंद लगा सकता है, मगर दाख कभी नहीं लगने देगा सालों ने कद्दार तो साबित कर ही दिया है, अब शायद किसी रोज, एंकाउंटर में मुझे गोली सोड़ा देंगे क्या है, मेरी गिरिफतारी का वारंट या फिर एक गद्दार के घर का साच वारंट नहीं, दो पैग और पीने के ओर्डर्स हैं, लेकिन खुशी में क्या मतलब? पढ़कर तो देख तेरा ट्रांसफर कैंसल हो गया यह सब तुने मेरे लिए किया? नहीं, अपने लिए क्योंकि पुलीस डिपार्टमेंट को तुम जैसे ओफिसर्स और मुझे तुम जैसे दोस के सक्सरोत है ऐसी बात है, तो तुझे भी मेरे लिए कुछ करना होगा मांग कर तो देख तो सुन, मा को जन्नत जैसी बहु राखी और मुझे जन्नत जैसी भावी और तुझे जन्नत जैसी बीवी की सक्सरोत है चेस्ज चेस्ट हम तुमको निगाहों में इस तरह छुपा लेंगे हम तुमको निगाहों में इस तरह छुपा लेंगे तुम चाहें बचो जितना हम तुमको चुरा लेंगे तुम चाहें बचो जितना हम तुमको चुरा लेंगे माधी की बिनिया बूले हाथां का कंग ना बोले पैरों की फायल बोले सुन ले मेरे यारा तारों से मांग सजा तू दामन में खुश्या पिछा तू दुरहन में तुझ को बना तू सुन ले मेरे यारा सुन ले मेरे यारा सिंदकी मिल गई हर खुशी मिल गई हम दिल को महाबत का हम दिल को महाबत का आय ना बना लेंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुमको चुरा लेंगे हम तुमको निगाहों में इस तरह छुपा लेंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुमको चुरा लेंगे तेरी आशिती में जाना दुनिया भुला देंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुमको चुरा लेंगे सर, जफर सुपारी का भाई माजित खान शेहर में है और इसका मतलब जानते है अप हाली पैबाने में हत्यारों कोला बारूद और आर्डी एक्स का मुंबई शेहर में ताखिल होना और सर, पूरे अंडरवल्ड को जफर सुपारी गैंग की छत्रचाया में लाने का काम करें है हमारे सियम काशिनाथ के विदी हासर, मुंबई इस गोई नेक्स टर्रेरिस टार्डिट तो तो हम क्या करे रहे हैं क्या करेढ हैं अगर वो बंभवार वममाई में और काशी जरी मेरी बंगे game कन्स कर रहими किसी कैर रहे हैं सो हम क्या पंचो क्रहें चूड़ साघैंटर किए अरे अर्य मुर्मां पूरी मुम knife पिकाऊ नहीं टाला मुमी कर और क्या ह। लैंगें त तुम दोना प्रिके क्या साला प्रिका हम पुलिस है कोई कर दिन नहीं अरे वोग क्या मुंबाई शेर को टेररिस मैप पे लाएंगे टेरर आपको हम उन पॉले कार लाएंगे आज के बाद आएसाय हमारे टेरर मैप पे होगा समझे सर पांसो पच्पन की लीड़ पर माजिद खान के हाइड आउट का पता चल गया है और अरजुन सर वह रेड डालने के लेने कर चुके हैं माजिद खान तू तू गया पह पुला खान के लाग कर चान jsा का बालना तू आपको हम एड़ा और बालने के लाग कर लेक हैं लेड़ खान के लेड़ा ले खान के लुदा खान के लेके लेड़ा है हुआ अए हुएुम भाओ हुआ अगर हुआ इन हाथ त्यारों से थैशत खलाने आने है ना तू ना तू आप बोर माजद ये माजद नहीं माजद की मौद रही है एसे सी पी अर्चुन रणावत अर्चुन अगर मेरे भाई के जिस्सम परें भी खरोच आई तो भाई मौई आकर तुझे आप तेरे सारे खांदर को खातन का कर दोगा यही तो मैं चाहता हूँ कि तू मौई आए नहीं तेरे भाई बड़ चौखड़ी मारती अब तुब गोली की आवाज चीख और अपने भाई की आखी आखी संसे सुन नहीं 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 तुब च़न करका लद whether he was ready करका तुब खे इन सुन अबना करका रदे बका वर सक करका वर ध्र वょं एम हो अषर सब्सक्राब खर्खब खर्खब झाल झाल है आए है जननत है है तुम यहां बाहर क्यों बैठी हो क्या अर्जुन अपने कमरे में नहीं है है ना वो कुछ जरूरी काम में बिजी है इसलिए मैं बाहर बैठी हूं ओके-ओके-च्या बात है आज तुम इस लिबास में कोई खास बात है वो मा जी ने आज घर पे बुलाया है अच्छा तो मा जी ने आखिर हमारी होने वाली भाभी ढूंडी नी घाट कोबर के बस ब्लास से साफ जाहिर होता है क्या इसाय का मक्सद क्या है जनता के दिलों में तैश्यत और हिंदू-मुस्लिम तंग्य करवाना सबको पता है कि उनकी क्या ड्यूटी है और उन्हें क्या करना है लेकिन जनाब आप अपनी ड्यूटी भूल रहे हैं चलिए उठिए बाहर वी वी आइपी ड्यूटी आपका इंतजार कर रही है अली मैं ब्रीफिंग दे रहा हूं अबे साले तेरा गयर जमानती वारंट न आड़ा आपको अब्रणल करना को सबढ़े है अच्छा बाई अच्छा बाई देवी पुझा के दिन तेरे पैर इस घर में पड़े हैं नेरे तो भागी ही खुल गया सदा सुखी रहो बेटी ये शगुन है राखी ने खास तोर पर उस दिन के लिए बनवाए थे जब उसकी होने वाली भावी पहली बार इस घर में आएगी ये लो बेटी जुग जुग जीओ मेरे बेटी ये हाथ युई मेरे सर पे बनाई रखेगा माजी मा ये लो चलो भावी मैं तुम्हे अपना घर दिखाती हूँ जाओ बेटी जाओ अच्छी है तुम बैचो मैं खाने का इंतिजाम कर गयाती हूँ अच्छी हूँ अब जशपांडी तु तो यार बिस्तर पे पड़ी 16 साल की लउंडी की तरह घबरा रहा है जब कि मैं इस प्रदेश का डेपुटी सी एम बड़े भाईया सी एम हो तो वो दो टके का एसी पी क्या उसका न वो अर्जुन रानावत और उसकी इंक्वाइरी रिपोर्ट हमारा क्या घंटा उखड लेगी अखबार नहीं पड़ते क्या नहीं पड़ते तो पढ़ना शुरू कर दो एक जैस्वाल रिपोर्ट के लीख हो जाने से एक डीजीपी एक कमिशनर और दरजनो अफिसर सर रहे हैं कस्टडी में घंटा उखड चुका है उनका समझें और सुनो काशी जी हमारे और अंडर वर्ड के तालुकात पर अरजुन एक रिपोर्ट तैयार कर रहा है अगर उसने हमारी जड़े खुदना शुरू कर दी तो वो खुदाई हमारे और अंडर वर्ड के नेकसस को खोद के रख देगी उस रिपोर्ट को किसी भी कीमत पर हासिल करो काशी जी अगर वो फाइल दिल्ली तत पहुँच गई तो हम सब होंगे सलाखों के पीछे और कहिया करें बद्री वो जाली दस्तावेश जो हमारी प्रिंटिंग प्रेस में छप रहे हैं न कल हमें मिल जाने चाहिए जी वहीं और हाँ रहास सवाल अर्जुन राणावत की रिपोर्ट का तो कल्व रिपोर्ट मुख्यमंत्री काशी नात्रवेदी की मेज पर होगी मैं कम इन सर एंड काउंटर स्पैस्टिस्ट आओ कुछ याद आया एसीपी अर्जुन राणावत हम कहें थे न तो से एक दिन हम इए कुर्सी पर बैठेंगे और तू हमें सलाम करेगा याद आया ये गलत फहिमी ये तुम्हारी काशी त्रवेदी मैंने सम्वेधानिक पद इस कुर्सी को सलाम किया तुम्हें नहीं क्योंकि इस कुर्सी पर बैठने वाले तो आते जाते रहते लेकिन तुम्हें कौन बचाएगा है है तेरे उस कमिशनर का तो मैंने तबादला करवा ही दिया गड़ चिरोली महाराश्ट्रा आंध्रा बॉडर नकसलवादी इलाका यहाँ पानी की बून तक नसीब नहीं होगी सिर्फ आतंकवादियों की गोलिया चारो तरफ बरस्ती रहेंगा मौद से खेलना समर सिंग के जिंदगी का अंदाज है लेकिन तुझ जैसे बढ़वे यह बात क्या समझेंगे लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि तुम्हें इस कुर्सी पे ठीक है रहने के लिए हर दो पांच सालों में कट औरा लिए वोटों की भीग मांगने पड़ दिये लेकिन मुझे नहीं क्योंकि जिस मुकाम पे मैं हूँ मैं वह आपनी कबियाद से चुना गया हूँ अपनी ओकात में रह आज से हम तेरे मालिक और तु हमरा नोकर नोकर मैं जनता का हूँ किसी के बाप का नहीं I'm a public servant and so are you काम की बात कर मुझे यहां क्यों बलाया है तो फिर सुन ले ग्रह मंतराले मैंने अपने पास रखा है इसलिए हम आदेश देते हैं मुंबई के माफिया सरगनाओं की जानकारी का यह जो तुने डाटा बैंक तैयार किया है न यह मुझे यह देते जानता था जिसके तलवे चाड़ कर तु उस मकाम पर पहुँचा है उसका बाई खाता तु मुझे ज़रूर मंगेगा यह ले संभाल के रख कॉन्फिडेंसल यह है असल बहुत महनत की होगी तुने इस बनाने में ना मगर देखा एक ही जटके में हमने इसे जला कर खाक कर दिया क्यों भाईया दिल तो बहुत दुखता होगा तुम्हारा नहीं? नहीं दिल तो बाप का दुखेगा चीफ मिरसा साहब और शायद दोहरा भी पढ़ जाए क्योंकि इसकी एक कॉपी सेंट्रल होम मिनिस्ट्री दूसरी कॉपी प्रेजिदेंट्स ओफिस और तीसरी कॉपी प्राइम मिनिस्टर्स ओफिस अल्रीडी पहुंच चुकी है तेरे माफिया पाप पच नहीं पाएंगे सफर सुपारी के दल्ह अब मैं तुझे तेरी आउकाद दिखाता हूं मुख्य मंत्री को मारा तुने नहीं एक देश भक्त इमांदर जन्ता के नौकर ने एक देश द्रोही पईमांदर जन्ता के नौकर को मारा है काशीत्रिवेदी अर्जुन रणावत नाम है मेरा मैं मौत को तक्या और कफन को चादर बना कर ओड़ता हूं जय हिंद हलो हाई भाबी राखी अचा लिसन क्यों के ट्रेडी सून हमें अभी के अभी पुलीस इंडार स्पॉट्स कॉम्लेक्स चलना है वो किसलिए है पुलीस अन्यल डे फंक्शन के लिए भैया और उनकी दोस्तों ने एक डांस आइटम तयार किया है और आज उसकी ग्रैंट रहसल है क्या पुलीस वाले हर गाना बचाना हाँ भाबी और मज़ी की बात तो ये है कि उन में से कोई बना है टपोरी तो कोई बना है पॉकेट मार जोकरे पटे नहीं मोकरे मिले नहीं है बिल्कुल चली नहीं भाए जोकरी पटे नहीं कि मीले नहीं है अ गीरी ताइघर बिल्कुल चली नहीं मांपीद मारी ऑगड़े गय लुआँ चुराएइ जखड़े गये रोज किकित पिट, रोज धुलाई, रोज कथों में आना जाना खाया पिया तो कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं खाया पिया तो कुछ भी नहीं, ताला के ला तोड़ा बाई तेम्हें, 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 तेम्हें… अहँ, गैन्हें, कैसे रमर्थी… कोई को बोलो जर्रा, कोई तो चक्कर चला, घर डाले अपना भला, मुझको भी बीवी दिला दे, ओ भावे! सुना नहीं, चानी नहीं, अंगले की चापी नहीं, और न की काडी नहीं, और कैसे मैं बीवी दिला दू? हाए रै कड़की अरे मिली न लड़की, हाए रै कड़की मिली न लड़की, दूज का वो ही रो न गाला. खाया पिया तो कुछ भी नहीं खाया पिया तो कुछ भी नहीं साला किल्लास तोड़ा बारा आना खाया पिया तो कुछ भी नहीं साला किल्लास तोड़ा बारा आना खाया पिया तो कुछ भी नहीं साला किल्लास तोड़ा बारा आना कि अधिया कोड़ा भॉरा भारा भारा आधा दूपर कुरल भॉर्टा अधिया के चना थी करा हुआ है हाभ बोल 555 कौन अर्जुन साभ नहीं मैं हैदर बोल रहा हुआ है साप, जिसम फरोशी के धंधे के लिए हिंदुस्तान के अलग-अलग हिस्तों से लाई गई नावाली लड़कियों को पुराने जसई रेलबे याड में छिपा कर रखा गया है और आज रात उन्हें बुंबई के अलग-अलग चकलों में पहुंचाया जाने वाला है आप जाकर उन्हें बचा लीजिए सर तुम फिकर मत करो, हम फौरण वहाँ पहुचते हैं मुझे बत्मारताथ, मुझे चुर्च यहां तो कोई भी नहीं है, सर कहीं पांस्तो पच्पान की खबर जोठी तो नहीं सर, कहीं ट्रैप तो नहीं हाँ, यह ट्रैप है तुम सब की मौथ का ट्रैप जफर सुपारी, तू हाँ भे, जफर सुपारी, हिंदुस्तान में देख चारो तरफ एंकाउंटर स्पेशलिस्ट, एंकाउंटर तो आज मैं करूँगा तेरा, तेरे दोस्त तरजुन रनावत का और पूरी मुमई शेहर का देख, पूरे पांसो टन अर्डियक्स लाया है जफर सुपारी, बुढ के देख अच्छा हुआ तु अपने साथ अपनी अर्थी का सामान ले आया है, जफर अरे तु क्या मुमई को शम्शान बनाएगा तेरे ही लाई हुए आर्डियक्स में तेरी चिता चलाएगा ये हैदर अली खान हाँ तेरे सिद्टाइभा तेरे लाईब पराएभा प्रभण जपन झाहम प्रप्ट। हम पजच चुके हैं सर, हमारे पांच साथ ही मारे जा चुके है, अब पीछे हटने के सिवाए हमारे पास दूसरा कोई रास्ता नहीं है, सर ये वक्त पीछे हटने का नहीं है दोस्तों वक्त है इस वर्दी का कर्ज चुकाने का और आज हम सब मिलकर इस वर्दी का कर्ज जरूर चुकाएगे कितनी बुलिट्स बची हैं हमारे पास लास्ट मैगजीन है सर दोस्तों हमारा प्राइम टागिट है जफर सुपारी के लाई आडी एक्स को तबाह करना मैं उसी तरफ बढ़ रहा हूँ तुम दोनों मुझे कवर दोगे को इस्छक नोसाई हुग प्राइम रहा हुग प्राइम तुम जार थिंध रहा हुग थाँ devotionं आरतक हैं भानले topics. एब लुख्ण्जा करेbekता है. रहाले हैं! याली! अदर! जफर सुपारी, तू मुंबई शहर को राक के ढेर में तबदील करने निकला था ना? देख, तेरे ही चल रहे इस RDX में, आज हैदर अली खान तुझे राक के ढेर में तबदील करेगा! अवस्ती? तू? घटार? हाँ! के लाक के लाक का था क। अदर का लाक! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो क्यों मापो से महराश्ट्र पोलिस सेवा जा ओल्ड जसरी रेलवे यार्ड में तेरे भाई हैदर और उसके साथियों की लाशें तेरा इंतजार कर रही है कर दो कर दो कि अर उब घ्वाँ झाल और थो है तर है तर इपिए अवड़ा है है दो है दो है दो है दो है दो वर्दी ये शान है हमारी वर्दी इमान हमारी वर्दी पहचान है हमारी वर्दी भगवान हमारी देश को ये जन दे दिया हमें वतन बेगर्व है मुझे प्रेस को ये बताते हुए सक्त अफसोस हो रहा है कि क्राइम कंट्रोल स्कॉड का सबसे जाबाज आफिसर हैदर अली खान अंडर वर्ड और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस आएसाई का एजिंट था पाकिस्तान के इशारे पर आएसाई और अंडर वर्ड मिलकर मुंबई में दुबारा सीरियल बॉम ब्लास्ट करने वाले थे जिसके लिए इंस्पेक्टर हैदर अली पानसो टन आर्ड एक्स मुंबई में लाने के लिए उनकी मदद कर रहा था कल राख इंस्पेक्टर अवस्ती ने मौका यवारदात पर पहुँच कर उनके इस खतरनाक मिशन को नाकामियाब कर दिया अवस्ती ने ना सिर्फ उस पानसो टन आर्ड एक्स को तबा किया बलकि गदार हैदर अली खान और उसके साथियों को इंकाउंटर में मार गिराया हैदर अली के घर पर मारे गए चापे में हमें कुछ फ्लॉपीज फॉरिन बैंक अकाउंट्स जाली पासपोर्ट्स नकली वीजाज और आईसाई के आईडेंटिटी काट्स बरामद हुए हैं जो हैदर अली के पाकिस्तानी दलाल होने के पुखता दस्तावेज हैं सब्कोरे सुपारे ये मैं क्या कर रहा हूँ किसी से उस हादसे के बार में जिकर ना करने की कसम खाई थी मैंने और आज में ही वो कसम तोड़ रहा हूँ नहीं झाल कर दोड़ सब्सक्तानी आज में तर चल्ड़क्ट रहा हूँ प्रू़क्ट प्रूबक्ट प्रूबक्ट कि प्यागी जी एक क्या खबर लेकर रहा है समर सिंग पुलिस की नौकरी से इस्तीफा देकर रानावथ का मुक्दमा लड़ रहा है उसे ने वकालद नामा भी दाएर कर दिया है इसमें इतना घबरानी की क्या बात है काशी जी? समर सिंग वकालत कर चुका है ये दुनिया जानती है लेकिन वो एक जजबाती और शौकिया वकील है और हम सच को जूट और जूट को सच साबित करने वाले पेशेवर वकील हैं चलिए, अरे मगर हमें कुछ तो करना पड़े जितने जूटे सबूत हमारे पास हैं और जो आरोब पत्र मैंने बनाया है उसके बाद समर सिंग तो क्या साक्षाद भगवान भी अगर अदालत में उतर आए तो वो भी रानावत को फांसी के फंदे पर जूलने से नहीं बचा सकता तग गेम इस ओवर यूर आउनर अरजुन रानावत के साथ पंदरा सालों से काम कर रहे आफिसर्ज को मैं पेश करने की इजाज़त चाहता हूँ ये गवा इस अदालत को बताएंगे के अरजुन रानावत कौन है उसका कैरेक्टर क्या है और सत्य क्या है इजाज़त है यूर आउनर ये वो अरजुन रानावत है जिसे लोग मुंबई का शेर कहते हैं माफिया वालों का तो सिर्फ इसका नाम सुनकर मूत निकल जाया करता था ज़स सहाब ये वो अरजुन रानावत है जिसके कारण अंडरोल वाली ये शेहर तो क्या मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो गए यूर आउनर अगर पुलिस फॉस में अरजुन और हैदर अली जैसे आफिसर्स नहीं होते ना तो ये माफिय वाले पुलिस को अपना दल्ला और मुंबई शेहर को अपना चकला बना चके होते मगर ये तो इस देश का दुर्भाग्या है कि अपना फर्ज निभाते हुए एक को बदनामी की मौत मिली और तूसरा इस कट घरे में खड़ा है कि नमस्कार साहिब मैं ताना जी मालू सरे मुंबई पोलिस में एक छोटू सा अर्दली है साहिब कमिश्णर का खुर्ची पर बहिटने वाले हर आपिसर का सेवा करने का ये अपना ड्यूटी है साहिब कि अनमय वो खुर्ची से बंदेला है साहिब तेकिन आज जो कुछ भी मैं बोलेगा उसके बाद मेरा नोकरी तो क्या मेरा जान भी जा सकता है जाता है तो जाने तो साहिब परवन है तेकिन आज मैं सच बोलकेच रहेगा दुनिया जानता है साहिब दुनिया कि कैसा ये काशी त्रिवेदी पट दिशी मंदर सरकार को गिरा डाला कैसा हमारा कमिश्णर साहिब समर सिंग साहिब का यू चुटकियों में तबादा करा डाला तो रातो रात इस काशी का पहर का तलवा चाटने वाला ये यश्वंत देश पंडे इसको रातो रात मुंबई शाहर का कमिश्णर बना डाला अरे देश पंड्या देखता क्या है तू मेरको अधि जाएला तुझा तुझा तू रानामजा सापको गददर बोलता है वह तू अहर अर असली गददर तो तू है तू और तेरा ये बाप मुख्यमंत्री काशी नात्रवेदी जज साहब, अगर राणामद साहब गद्दार है, तो सब गद्दार है, मैं गद्दार है, इस देश का हर इमांदार पुलिस वाला गद्दार है हाँ, हम सब गद्दार है हाँ, हम सब गद्दार है हम सब करता है परट ने जपना अबबर और ऑडर जावं imagined एक सब और यह पुलिस वालेगर पुलि जब ना आकर अडालत को थंका रहा है घाली देने लाइब और यह साबित का करना चाहते हैं Your Honor, ये सब वो ही हो रहा है जो अमारे काबिल वकील साब चाहते थे. मैं तो इस अदालत में सरफ ये साबित करना चाहता हूँ. ये इमानदारी और सच्चाई अभी भी इस देश में मरी नहीं है, Your Honor. अगर जूट बोलेवालों की संकिया 10 है, तो सच बोलेवालों की संकिया 10 हजार है. हाँ, हाँ, जूट बोलेवालों की संकिया 10 हजार है. अब्जेक्शन ओवर रूट. ठेंक यू, Your Honor. अब मैं अर्जुन रानवत की माँ, शकुंतला देवी को विटनस बॉक्स में बुलाने की इजाज़त चाहता हूँ. इजाज़त है. शकुंतला देवी जी, कल जब अदालत आपके बेटे को देश दुरोही घोशेद करके, मृत्यु दंड देगी, तो क्या आपको इसकी माँ होने की शरमिंद्गी नहीं होगी? अफसोस नहीं होगा? हम, अफसोस. अफसोस तो इस बात का होगा, कि मैंने इसे पैदा क्यूं नहीं किया? अफसोस इस बात कहोगा कि इस देश के हर माने एक अरजुन क्यों नहीं जना अफसोस नहीं जट साब अरजुन की मौत पर तो मुझे गर्व होगा ऐसा ही कर्व जैसे भगत सिंग की शाहदत के रोज उसकी माँ को हुआ होगा हर देश्वासी को हुआ होगा जट साब इस जनम में तो क्या मैं हर जनम में अरजुन की माँ बन कर जीना और मरना चाती हूँ वाह क्या भाशन है अध्भुत लाजवाब मगर मैं अदालत को याद दिला दूँ कि ये एक सामुहिक हत्याकांड का मुकदमा है जिसका आरोपी अपना जुर्म कबूल कर चुका है और जजज साहब मैं अपने काबिल वकील साहब को ये भी बताना चाता हूँ कि मुकदमा सबूतों और गवाहों से लड़ा जाता है भाशन बाजियों नौटंकियों और तमाशों से नहीं और फिर जजज साहब जब आरोपी के वकील ने इसकी मा के जरिये इस हत्यारे की तुलना भगत सिंग से करवा ही दी है तो उस शहीद आजम की पर्तिष्टा बचाने के लिए मजबूरन मुझे एक बहुत ही शर्मनाक सच से पर्दा उठाना होगा जिसके बाद दुनिया की हर माँ हर बहन शर्म से डूप जाना चाहेगी और ये माँ इसके तो पाउं के नीचे से जमीन खिसक जाएगी योर आउनर हाँ तो शकुंतला देवी जी आप अदालत को बताईए कि एक नवंबर की रात को आपकी बेटी राखी दिक्षित कहा थी जवाब दीजे शकुंतला देवी सामुई खत्याकान की रात आपकी बेटी और इसकी मूबोली बहन राखी दिक्षित कहा थी जवाब दीजिए कहा थी वो तो तुम ही बताओ अरजुन रनावत एक नवंबर की रात तुम्हारी मू बोली बहन राखी दिख्षित कहा थी जवाब दो अरजुन रनावत चुप क्यों इसका जवाब न तुम दे सकोगे और न तुम्हारी ये मा इस सवाल का जवाब मैं दूँगा एक नवंबर की रात इसकी आवारा बच्चलन और चरित्रहिन बैन मुख्यमंत्री के फाम हाउस में डिप्टी सीम मुख्यमंत्री के बेटे मुनना त्रिवेदी पलीश कमिश्टर के बेटे और न इसके लोगों के साथ रंगरणलिया मनारी थी ये ये अब्यक्ट तुरहणर वो एक हाई सोसाइटी कॉल गल थी, Your Honor, जिसके दा सिरिफ इन मर्दों के साथ, बल्कि अपने मुह बोले भाई, आर्चुन रनावत के साथ भी नाजायज तालूकात थे. जो दिन में इसकी बहन और राच में इसकी रखायल थी. रख और खेल, रखायल जागे! आजडे, अर्चुन तो मैं आहा कि आहा है ओखष्ई, यह भागेन है. अर्चुन्टान यह निव् spring string भी जघे बढ़े कि बल्किर e dreams अर्धुन पहँए हुए. अरे फारजर सुन्टान के रखागी फार्टान के समाइस अर्चुन है? यह कुई रोकोस है. यह तो सभार, टेक्योरिटी, अरे बखड़ लो इसे, बखड़ लो इसे, बखड़ लो अर्चुन, नहीं मिटे, नहीं मिटे, अर्चुन, मैं के तू रुख जा, छोड़ दे उसे, तुझे मेरी कसम देखा, देखा आपने यूर आउनर, सत्र का गला घोटने का, इसे और कोई तरीका आता ही नहीं यह अपने अलावा किसी और मर्द के राकी के साथ नाजायर तालुका देखी नहीं सकता एक नमंबर की रात को, जब इसने एक नहीं, तीन-तीन मर्दों को अपनी रखैल बहन के साथ विस्तर में पाया, तो इसी तरह अपना नियंतर खो बैठा, और इसने वो भीशनर सनहार कर डाला, और यूर आउनर, जगे! समर सिंग, आपके मुअक्किल की एक और हिंसक हरकत, मुझे इसी वक्त कारवाई रोक कर, फैसला सुनाने पर मजबूर कर देगी। सुरी, यूर आउनर, आज की कारवाई यहीं रोक दी जाती है, कल की कारवाई, अर्द सैनिक बलू, यानि पैरा मिल्टरी फोर्सिस की मौजूदगी में, सिर्फ इस केस से जुड़े लोगों की उपस्तती में होगी। पच्दाथ, हराम खोर, आज अगर मैं कानून के दाएरे में ने बंदा होता, तो उस त्यागी को गोली मारते था। कल इसी अदालत में राखी को पेश करके, त्यागी के सफेज जूट का परदा फाच करूँगा मैं। लेकिन राखी तो अदालत में नहीं आ सकती सर। क्यों? क्यों नहीं आ सकती वो? उसे कल अदालत में आना ही होगा। मगर सर, अरजुन की इस केलिंग्स का राखी को बहुत बड़ा सद्मा पहुचा है। जब से उसे ये खबर मिली है, वो पथर बन गई है। खंडाला के सेंट मेरी सेनेटोरियम में उसका इलाज चल रहा है सर। जरूर कोई राज है जो अरजुन मुझसे छिपा रहा है। मत्फर मत बनो, ताखी बताओ, उस हत्याकान के असली वज़ा क्या थी। तुम्हारा एक भाई हैदर अली, बेगैरत मौत मर्दुपा है। और दूसरे के उपर देश दोढ़ी का इल्दाम है। क्या तुम ये बरदाश करपाओगी कि तुम्हारे भाई अर्जुन को सजाय मौत मिले। क्या ये सुनकर जिंदा रह सकोगी तुम्हारा भाई अर्जुन एक नीच और गिरेवए केरेक्टर का आद्मी है। ऐ पत्थर दिल औरत। क्या लोगों की लगाई हुई ये दोमत परदाश करपाओगी तुम्हारे भाई अर्जुन के साथ तुम्हारे नजायस तलुकात है। क्या सुन सकोगी कि तुम अर्जुन की रखेल हो। मुझे साफ साफ बताओ बीठी के सच क्या है। शायद मैं अर्जुन की जिन्दगी बचा सकूँ। बताओ, सच्चाई क्या है। मैं बताओगी अंकल, मैं बताओगी की सच्चाई क्या है। बताओगी की सच्चाई क्या है, तुम मैं बताओगी है। भर्जुन के बताओगी भ्डची का है। involves विरी एवाथ उरील लोग्ताओगी कि रहा है। भर्जुन्थन्रों मैं अर्जुन्रों मैं आड्या है। मैं आताओग् आ ये जूटे हो मकार हो तुम तुम वो उर्जुन नहीं हो जो बाभावास बुलंद बेखोफ होकर सच्चायimage का सामना करते थे कहां किया वो उर्जुन आदर की मौत के साथ वो उर्जुन भी मर के हदर उर्जुन कभी मरते नहीं अर्चुल लड़ते हैं नहीं लड़ना मुझे मैं मरना चाहता हूँ मरना चाहता हूँ मैं मुझे मुक्ती चाहिए भगवान के लिए अब प्लीज नहीं से चले जाहिए चले जाहिए सर योर अनर ये कुछ कागजात है जो मैं चीफ मिनिस्टर साहब और पुलिस कमिशनर साहब को दे रहा हूँ आप ज़रा गोर फरमाएए हाँ तो मुख्या मंत्री जी ये आपके हाथ में क्या है ये मेरे चिनाव प्रिचार के पैंफलेट्स है और ये मेरा अख़बार मेरा भारत महान क्या आप हमें ये बता सकेंगे कि ये कहां चपते हैं मेरे अपने प्रिंटिंग प्रेस नागपुर में गुड हाँ तो पुलिस कमिशनर साहब आपके हाथ में क्या है ये ये हैदर और अरुजुन रणावत के आएसाई एजेंट्स होने के पाकिस्तानी दस्तावेज हैं पाकिस्तानी गवर्मेंट डॉक्यूमेंट्स लेबरेटरी अक्सपर्ट्स की रिपोर्ट के मताबिक इन पाकिस्तानी दस्तावेजों की प्रिंटिंग की स्याही वही है जो मुख्य मंत्री जी के अख़वार मेरा भारत महान की है अब तो सिर्फ दो ही बातें हो सकती है यूर अनर या तो काशी तरवेदी जी का अखबार मेरा भारत महान पाकिस्तान में छपता है और या फिर पाकिस्तानी दस्तावेज इनकी अपनी प्रिंटिंग प्रेस महाराश्टर इंडिया में छपते हैं यूर अनर ये दोनों महापुरुष इस जरसी बात को भूल गए और इन्होंने अर्जोन और हैदर को देश द्रोही साबित करने के लिए अपनी ही प्रिंटिंग प्रेस में ये नकली पाकिस्तानी दस्तावेज छाप डाले इन्हें गिर्फतार किया जाए यूर अनर ये अदालत को गुमरा कर रहे है क्योंकि ये केस जूटे दस्तावेजों का नहीं बलकि हत्या का है और इस सत्य को कोई नहीं बदल सकता कि आरोपी ने अठारा हत्याएं की है क्या आरोपी के वकील के पास है कोई ऐसी वज़ा है जो इन हत्याओं को जाइज ठहरा सके वज़े है यूर अनर तो बताए वो वज़े और अर्जुन को निर्दोश साबित कर दीजिए आप खामोश क्यों है बताए न वज़़े वकील साब वज़े मैं जानता हूँ यूर अनर लेकिन मैं अदालत को पता नहीं सकता आप जानते हैं कि आपका ये बयान आरोपी को मृत्यु दंड दिला सकता है हाँ जनाब दे दीजी अर्जुन को मृत्यु दंड मैं अन्तिम बार पूश्ता हूँ कि हत्या की क्या वज़ा थी जवाब तीजे समर सिंग जी इसे मृत्यु दंड दे दीजिए मैं वज़े नहीं बता सेकता हूँ च्यार अनर यॉर अनर वज़ह मैं बताऊंगी नहीं राखी तुम वाबस लोड़ जाओ मैं कहता हूँ लोड़ जाओ राखी तुम्हें मेरी कज़ब राखी लोड़ जाओ राखी राखी तुम्हें मा का वास्ता है लोड़ जाओ इस नरख से नहीं भाईया हमारे रिष्टे की सच्चाई पताने से आज मुझे कोई कसम कोई भगवान भी नहीं रोख सकता जजबाती मत बनो रखी तुम बर्बाद हो जाओगी हो जाने दो बर्मान मुझे आज मैं पता कर रहूंगी की हकीकत क्या है यॉर हॉनर एक निवेंबर की रात इस सीम का भाई डेप्यूटी सीम बद्रीनात रवेदी अंडर वर्ड ओंज जपर सुपारी इंस्पेक्टर अवस्थी इस विष्कर का बेटा और इंक्यापी उचे किन्प करके इसके फाभ हाऊस पढ़ने करें इसके फाभ हाउस पढ़ने करें यॉर हॉनर मेरा बलतकार करने के लिए गैंग रेप करने के लिए इंपली भयाँ अजाँ लेंजबर लेंगते विंए इस सकता हॉ रही ह का रही है बलतका हॉ बही हॉ सकता हॉ आ को बाल इननननननननन हो एकस प्रॉक रख। इंकाउंटर स्पेशलिस्ट अर्जुन रिनावत मैं जफर सुपारी अगर हिम्मत है तो सीम के फाम बाउस बना कर रोक ले अपनी बहन की इजद का इंकाउंटर जफर सुपारी टूंटर दंडे न नियत चेय, दंडे न यतिया पुदह, दंडे नीति रिति क्या था दिनलो गान विवारता दे विवारता देष्टाः onze लंडे उाँ लंडे नाभा टेठा जिले भी निलो अपंडेक्षाश्य है प्तायु पोडा टेच्पशसर अनेृचन सभाइ श्र менее बंडेजिक्यूब‍ट अंपर व्यार्यां को प्यार्यार्या औरते थे दूल हिरलो व्यार्यार्या व्या-पॉ्या औरते शहें ह र्यार्या आए झाए जार पिर दा दंड़ शास्ति पजासर्वा दंड़ एवा विरख्षती दंड़ सुप्ते सुजागरती दंड़ मखर मुदुर्बुधा शासर्वा प्रूम्दू प्रूम्दू को अुछर्णी क्या है कि बंड़ कर दो का विरख्षती दंड़ मुदू मुदूदुद देहा कॉछर प्रूम्दूदू यर्ण्णुब०ू याँआएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए इबार्ळ वर रिविर 12 पिल वार में कर्या w को जिमनरल जिम Potan . प्रच्राइब . ऑ्र्च pup . . झाल झाल एन एनमे का फिसफ passive कि फ्र चीजिए कि प्रॉजरा Ke मोई कि में हेम मैं कि यूड़ लुड़ भेव भी उफ बाहद जाए बाहद kि उङक तर्ण्डे दन्नियत जेयं दन्डनयतिया पुदा दन्दीशिरिकिया सा तिम्लोकान दिवर्तते तंड़ शास्ति पजासर्वा तंड़ थे वाभिरक्षती तंड़ सुप्ते सुजागर्थी तंड़ मुधर्मग दुर्भुधर्धों पीशे सर्भुपते, सल्पते, सल्पते, सल्पते यह है उस रात की हकेकद क्या अब भी कोई जानना चाता है कि मेरा भाई खामोश क्यूं है और क्यूं वो अपने लिए मौत मांग रहा है रुप जाईयजद साव योर अनर मैं एक सिपाई हूं नहीं चाहिए मुझे जिंदकी की भीक मुझे चाहिए विजह या वीरकती दीजी मुझे मृत्यू डंड क्योंकि मैं फिर से लॉट कराऊंगा और अपने देश की गर्व की रक्षा में फिर से शस्त्र उठाऊंगा क्योंकि अर्जुन रणभूमी में शस्त्र उठाते थे उठाते हैं और हमेशा उठाते रहेंगे सम्मान के साथ आरूप मुक्त करती है गीता में क्रिष्ण ने कहा है पाप नहीं दुष्ट दलन में मृत्व शरीर मारती है आत्मा अजर अमर रहे न्याय के लिए लड़ो सदा हर मेरा सद रक्षना हर मेरा खलनिक रहनाए हर मेरा सद रक्षनाए हर मेरा खलनिक रहनाए हमें वतन बेगर्व है जीए तुझे बरे तुझे वर्दी ये शान है हमारी वर्दी इमान हमारी वर्दी पहचान है हमारी वर्दी भगवान हमारी देश को ये जन्म दे दिया धर मेरा सद रक्षनाए मल मेरा खलनिक रहनाए हमें वतन बेगर्व है हमें वतन बेगर्व है